हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब बढ़िया होंगे और एक नए वीडियो में सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Empirical institute पे। तो आज हम बात करने वाले हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जो आरपीएफ का फॉर्म भर चुके हैं एसआई और कांस्टेबल के लिए। एक चीज मैंने क्या कहा है, सावधान। क्यों? ये चीज अभी थोड़ी देर में आपको समझ में आ जाएगी। और कहा है कि इस चैप्टर को मत छोड़ना। ये बात और ये वीडियो बनाने का ख्याल मेरे दिमाग में कैसे आया, मैं जब इस पर्टिकुलर आरपीएफ के एग्जाम के लिए वीडियो बनाने के प्रिपरेशन कर रहा था, तब मैंने उस चीज़ के ऊपर काम चालू करा जहां पर मुझे लगा कि सबसे ज़्यादा हमारे चांसेस रहेंगे इस चैप्टर को करने के, जिससे हमारी सफलता मिल जाएगी। लेकिन जब मैं ये तैयारी कर रहा था तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मुझे कहा, अरे सर ये तो चैप्टर आ ही नहीं रहा है। फिर कुछ और लोगों ने कहा कि अरे सर ये चैप्टर तो आ ही नहीं रहा है, ये चैप्टर तो आ ही नहीं रहा है। तो मेरा दिमाग ठनक गया। मैंने कहा कि मैंने जब नोटिफिकेशन पढ़ाया था तब बाकायदा मैंने पढ़ के बताया था कि ये चैप्टर आ रहा है। तो लगभग लगभग नब्बे परसेंट मैंने यहाँ लिखा है, लेकिन मैं ये गारंटी के साथ कह रहा हूँ निन्यानवे परसेंट लोगों को ये नहीं पता है जिस चैप्टर की मैं बात करने वाला हूं कि वो आने वाला है और वही सफलता के लिए आपका सबसे बड़ा रास्ता बनेगा। तो इस वीडियो को आपको आखिरी तक देखना है और मैं एविडेंस से बताऊंगा कि आ रहा है या नहीं, कोई बोल बच्चन नहीं, और उसके लिए मैं आपकी क्या मदद कर रहा हूं वो भी बताऊंगा। तो बिना किसी देरी के हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहली बात तो हम ओरिजिनल नोटिफिकेशन पे जाएंगे। ओरिजिनल जो नोटिफिकेशन आरपीएफ कांस्टेबल और एसआई दोनों का मैं बताऊंगा, उसमें हमें क्या कहा गया है कि रेलवे भर्ती बोर्ड का ये ऑथेंटिक नोटिफिकेशन है, रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ दो दो हजार चौबीस। इसमें हम ये बात करें सबसे पहले किसकी, कांस्टेबल की। तो कांस्टेबल में देखो आवेदन भरने की तिथि क्या थी, पंद्रह चार दो हजार चौबीस, और ये किसका नोटिफिकेशन है, कांस्टेबल का। ठीक है, समान पद भी आपको दिख रहे हैं, एकदम ऑथेंटिक नोटिफिकेशन ही है। इसके बाद में अब हम बात करते हैं कि कौन से चैप्टर की मैं बात कर रहा हूं जिसका भ्रम नहीं है, कंफ्यूजन नहीं है, लोगों को जानकारी ही नहीं है। और एक स्टूडेंट तो ये तक कह रहा है कि भैया ये तो आएगा ही नहीं, और वो जब उसकी तैयारी नहीं करेगा तो उसका सिलेक्शन कैसे होगा। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पर उस चैप्टर की जिसमें कि सफलता छुपी हुई है। देखिए बहुत सारे लोग इस मामले में कंफ्यूज हैं कि सर एडवांस मैथमेटिक्स आरपीएफ में आएगा ही नहीं, और मैं आपको एविडेंस बता रहा हूं कि एडवांस मैथमेटिक्स आएगा, और आएगा तो किन किन चैप्टर्स के साथ आएगा, पूरा नहीं आएगा लेकिन किन चैप्टर्स के साथ आएगा। तो यहां पर आप देख लो, ये रहा अंक गणित की यदि हम बात करें, अंक गणित पैंतीस नंबर का आपसे पूछा जा रहा है, और इसमें जो सिलेबस में हमारे काम की चीजें जो जिस लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं, इसको लंबा नहीं खींचना है मुझे, सिर्फ बात बतानी है कि तालिकाओं और रेखांकन का उपयोग और क्षेत्र मिति, देख लो हाईलाइट कर दिया मैंने यहां पर, क्षेत्र मिति जो है वो पूछा जा रहा है।
मेंसुरेशन एरिया से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। तालिकाओं और रेखांकन का उपयोग, ये है आपका चार्ट और ग्राफ पर रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे, है ना, चार्ट और ग्राफ पर रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। तो ये दो चीजें जो हैं स्पेसिफिकली लिखी हुई हैं आपके सिलेबस में कि चार्ट और ग्राफ और क्षेत्रमिति से एडवांस मैथमेटिक्स में क्वेश्चन आएंगे। तो पहला तो मैंने आपको एक नॉलेज दे दिया और जिनको भ्रम था उनका भ्रम दूर कर दिया कांस्टेबल के लिए। अब कंफ्यूजन ये है कि सर एस आई में भी आएगा कि नहीं आएगा, तो वो भी देख लेते हैं। उसके लिए भी मैं बाकायदा एविडेंस से चलूंगा, यानी कि ऑथेंटिक जानकारी आपको दूंगा। ये रहा रेलवे सुरक्षा बल आर पी एफ एक दो हजार चौबीस, यानी कि एस आई का जो नोटिफिकेशन था वो पहला नोटिफिकेशन था दो हज़ार चौबीस में, और कांस्टेबल का जो नोटिफिकेशन था वो दूसरा नोटिफिकेशन था दो हज़ार चौबीस में, इस संख्या के अनुसार। अब हम बात करते हैं आगे, सर सही में ये वाकई में कौन एस आई का कौन जो है नोटिफिकेशन है? बिल्कुल, देखो तारीख कब से कब से शुरू हुई थी, पंद्रह चार दो हज़ार चौबीस, और उप निरीक्षक कार्यकारी समान पद दिए हुए हैं जो कि ऑथेंटिसिटी बता रहा है। अब मैं बात करता हूं कि यहां पर जो नोटिफिकेशन है, यानी कि इस नोटिफिकेशन में हमारे पास में एक्स्ट्रा चीज क्या है, यानी कि क्या जानकारी दी गई है सिलेबस की। सिलेबस पे ही जाऊंगा मैं और कहीं नहीं जाऊंगा, मैं सिलेबस पर ही जाता हूं। तो यहां पर सी बी टी का आपका जो टेस्ट होगा उसमें अंक गणित कितने नंबर का पूछा जाएगा, पैंतीस नंबर का पूछा जा रहा है। और इसमें भी हमको इस बात पे ध्यान रखना है, सिलेबस को यदि हम देखें तो मैं सिर्फ हाईलाइट कर रहा हूं जिस वीडियो को मैंने जिस पर्पस से बनाया है, तालिकाओं और रेखांकन का उपयोग, और दूसरा है क्षेत्र मिति। सेम, कोई कंडीशन चेंज नहीं हुई है, एस आई और कांस्टेबल में कोई कंडीशन चेंज नहीं हुई है, बस क्वेश्चंस थोड़े वेरी कर जाएंगे। फिर से वही वाली बात है, यहाँ पर पूछा जाएगा चार्ट और ग्राफ, और दूसरा पूछा जाएगा मेंसुरेशन यानी कि क्षेत्रमिति यानी एरिया रिलेटेड क्वेश्चंस। तो ये बात अब आपको यदि पता चल गई है तो मैं जानता हूं कि यदि ये एक्स्ट्रा चीज आपको पता चल गई है जो लोगों को नहीं पता है और वो इस चैप्टर को छोड़ करके जाएंगे भ्रम में, क्योंकि नोटिफिकेशन भी नहीं देखेंगे, तो कहीं ना कहीं उनके सिलेक्शन के चांसेस कम हो जाएंगे। और जो भी ये वीडियो देख रहा है, बिल्कुल आपको बहुत बढ़िया, आपकी किस्मत भी है, मजा आ गया इस चीज में। क्यों? क्योंकि हमें ये पता चल गया है तो अब हम इस पे मेहनत कर सकते हैं। और अब मैं बता देता हूं कि आपके लिए मैं क्या एक्स्ट्रा कर रहा हूं। तो मुझे इस काम को करने में इसीलिए मजा आता है क्योंकि मैं एकदम हमेशा उन जगहों पर फोकस करता हूं जहां पर कि गैप है, लोगों के पास अवेयरनेस नहीं है। आप मेरे से जुड़े रहोगे तो हंड्रेड परसेंट मैं आपकी ये मदद करूंगा। ये रही मेरी मदद। आपको मैं एडवांस मैथमेटिक्स की क्लासेस अवेलेबल करवा रहा हूं फ्री ऑफ कॉस्ट, इसमें कोई चार्जेस नहीं है, जिसमें मैं एक इंट्रोडक्शन लेक्चर ले चुका हूं। इंट्रोडक्शन लेक्चर लेने के बाद में मैंने क्लास नंबर टू लिया था, क्लास न, ये इंट्रोडक्शन क्लास थी मेरी, ठीक है। फिर क्लास नंबर टू लिया, क्लास नंबर मैंने थ्री लिया रेक्टेंगल के ऊपर, और क्लास नंबर फोर मैंने रोम्बस यानी कि चतुर्भुज पे लिया है। शाम सात बजे आज भी लाइव क्लास रहेगी। वैसे ये क्लासेस रोज आठ बजे रहती है, आठ पी एम पर एडवांस मैथमेटिक्स की क्लास रहती है, है ना। एडवांस मैथ की ये वाली क्लास रहेगी जिसमें सबसे पहले मैं चैप्टर करवाऊंगा मेंचुरेशन यानी क्षेत्रमिति, और फिर दूसरा मैं करवाऊंगा टेबल से रिलेटेड क्वेश्चंस यानी चार्ट एंड ग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चंस। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये जानकारी समझ में आ गई होगी। आज की शाम की जो लाइव क्लास रहेगी वो अर्थमेटिक यानी कि पी वाई क्यूज पर रहेगी, तो इसमें भी आप ज्वाइन हो जाइएगा। और यदि नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपको ये जानकारी कैसी लगी, क्या कुछ अतिरिक्त पता चला, कमेंट जरूर करो ताकि मुझे पता चले कि हाँ ये चीज़ की अवेयरनेस की ज़रूरत थी लोगों को। और ऐसे ही कुछ वीडियो जानकारी के चाहिए ऑथेंटिक, तो चैनल के ऊपर बने रहो। वीडियो देखने के लिए thank you.